दोस्तो औरत का कौन सा अंग सुबह उठते ही दबाने से घर में मा लक्ष्मी का वास हो जाता है नमस्कार दोस्तो स्वागत है आपका हमारे यूटूब चेनल ओल टोटल ग्यान में अगर आप कुछ नया सिखना चाहते हैं तो चेनल को सब्सक्राइब अवस्य कीजिएगा और कॉमेंट में जै मा लक्ष्मी अवस्य लिखिएगा दोस्तो इस्त्री का यह अंग सुबह उठते ही दबाने से घर में लक्ष्मी आती है गरीबी दूर हो जाती है अगर आप भी धनवान बनना चाहते हैं तो ये काम सुबह उठते ही अवस्य करें ऐसा करने से माता लक्ष्मी और धन के देवता कुबेर के आपके उपर अपार किर्पा होती है आपके घर में धन की चारों ओर से आगमन होता है दोस्तो आज के समय में लोग बहुत ही अधिक मेहनत करते हैं मेहनत करने से पीछे नहीं हटते हैं फिर भी उन्हें ठीक से दो वक्त की रोटी भी नसीब नहीं होती है यदि आपका भी यही हाल है तो सुबह उठते ही यह काम अवज से कीजिएगा इसी काम को करते ही आपके सभी कष्ट दूर हो जाते हैं औरत को घर की लक्षमी कहा जाता है जिस घर में औरत का सम्मान होता है उस घर से माता लक्षमी कोसो दूर रहती है इसलिए औरत को सबसे पहले सम्मान अवजस किजिए और सुबह उठते ही औरत का एक अंग हर दिन दबाएं औरत के इस अंग में स्वर्ग के साथ-साथ किसमत की चाबी भी होती है इस त्रीके इस अंग को दबाते ही आपके बंद किसमत का ताला खुल जाता है और देखते ही देखते आपके सभी बीगडे काम बन जाते हैं माता लक्ष्मी आपके घर में हमेशा के लिए वास करती है और आप रातो रात धनवान बन जाते हो दोस्तो मां के चरन, पतनी की कलाई और बेटी के हथेली में मा लक्ष्मी का वास होता है जो पूरूस सुभा उटते ही मा के चरन दवाता है या पतनी की कलाई को दवाता है या फिर बेटी के हथेली को छूता है तो उसे अमीर बनने से कोई नहीं रोक सकता ये उपाय सो परतिसत कारगर है इसे लाखों लोगों ने अपनाया और अपने जीवन में खुसिया हासिल कर चुके हैं दोस्तों आज के लिए बस इतना ही आसा है ये जानकरी आपको अवश्य पसंद आई होगी तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए हमें इजाजत दीजी